कल राज से अचानक प्रदूस्वन का अस्तर दिल्ली में बढ़ा है। अभी तक जो हमने राज से और अभी तक जो तमाम साइन्टिस्टों से बात की जो सारे चीजों का एनलसिस किया है। उसमें दो फैक्टर समझ में आ रहा है कि जो प्रदूस्वन का अस्तर एक युवाई 300 के आसपास था हूँ अचानक जो है मल्टिप्लाई कर गया, बढ़ गया। उसमें पहला तो जो कारण है कि कल पटाके जो है जलवाए गए, दिल्ली के आम लोगों ने पटाके नहीं जलाए, लेकिन भारती जनता पार्टी के लोगों ने पटाके जलाने के लिए उसाया लोगों, उसको धरम से जोड़ करके प्रिचार किया गया। इविन कई सारे लोगों ने सोचल मीडिया पे कि हम पटाके जलाएंगे चाहिए, जो करना हो कर लो। तो ये जो सोच है उसने कल दिल्ली की हवा को खराब करने में एक महत्मूर भूमी का अधा किया है। लेकिन पटाकों के साथ साथ दूसरा जो रोल प्ले किया वो पराली ने किया है। अभी जो सारा डाटा हमने निकलवाया, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप ये देखें, ये कल का पराली जलने का ये चित्र है ना सका, जिसमें आप रेड एरिया देख रहे है रेड एरिया के नीचे दिल्ली के उपर अगर आप देखें तो वाइट वाइट एरिया दिखाए दे रहा है। ये कल उधर से, कल तक परसों तक पूरब से हवा चल रही थी, तो जो पराली की घटना हैं, लगबग 800-1000 जगहों पर पराली जल रही थी, लेकिन अब वो साड है, तीन हजार से ज़्यादा हो गई है, कल का जो दर्ज है, मतब चार गुना से ज़्यादा पराली जलने घटना बढ़ी कल, दूसरा जो हुआ कि जो हवा का रुख है, वो उत्तर से हो गया, तो अब जो पंजाब, भर्याना में जो भी पराली जली, तो कल साम तक ही जो परदूसरा का अस्तर है, वो काफी कई गुना बढ़ गया, जिसकी वज़ए से आज जो है, दिली की हवा जो है, दमगोटी हो गई, कि दिली के अंदर का जो परदूसरा ने, उस परदूसरा को कम करने के लिए हम लगातार काम कर रहे हैं, तो जो बाहर से पर उसन और इमर् परदूसरा करने के लिए हम सब को मिलके लड़ाई को लड़ना पड़ेगा, और अभी इमर्जनसी लेबल पर आज से हमने जो है, सड़कों पर पानी के छिड़काओ का जो है, वो अवियान हम तेश कर रहे हैं, आज हमने दिली के अंदर जो है, जो मोबाइल इंटी स्मॉक गन है, उसको हमने आज सुरू किया है, जो सड़कों पर पानी का छिड़काओ करेगी, इस्टेशन से स्मॉक गन है, उनको भी हमने इस्टेबल करना सुरू किया है, जिससे की तेजी के साथ इस पानी के छिड़काओ से भी जो ततकाल प्रभाव से चीजों को थुड़ा रो